स्मॉल स्केल से लार्ज स्केल तक ले जाया जा सकता है। एक छोटी सी फर्म से एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाई जा सकती है। अगर आप यही सोचते रहेंगे ना कि सामने वाला व्यक्ति क्या सोचेगा, तो शायद आप वो काम नहीं कर पाएंगे जो आप कर सकते हैं। आज कोई युवा साथी कोई भी चीज़ की शुरुआत करेगा ना, तो उसको चैलेंजेस कम फेस करने पड़ेंगे।
नमस्कार, पत्रिका टीवी के स्पेशल शो सक्सेस सीक्रेट में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ में Rahul कुमावत। आज हम हैं दिल्ली से और दिल्ली में मैं अभी हूं amit maheshwari जी के साथ में। Dr. Amit Maheshwari ने सोशल मीडिया के जरिए एक नया मुकाम हासिल किया है और देश और दुनिया में अपनी एक अलग ही पहचान बनाई है। आज इनको वन मिलियन से ज्यादा लोग फॉलो करते हैं, इनसे काफी कुछ सीखते हैं और आज भी इस शो के माध्यम से आपको बहुत सारी बिजनेस की नॉलेज मिलने वाली है कि कैसे आपको बिजनेस करना है, कैसे आप ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि एक एज ए बिजनेस कोच ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अमित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका सबसे पहले तो पत्रिका टीवी के सभी दर्शकों की तरफ से।
थैंक यू सर, आपके प्यार का, आपके मान सम्मान का, और आपने आज के इस कार्यक्रम में मुझे इनवाइट किया है, इसके लिए दिल से शुक्रिया। और आपके सभी दर्शकों को भी बहुत बहुत शुक्रिया कि वो इस चैनल को देख रहे हैं।
तो अम, अमित जी, सबसे पहले शुरुआत हम यहां से करें कि आज बड़ी संख्या में लोग फॉलो करते हैं आपको, बहुत ज्यादा होती है, ग्यारह लाख लोगों की संख्या।
जी
जब शुरुआत की थी तो कहां से हुई थी, कैसे हुई थी? और क्योंकि जीरो से शुरुआत होती है, अर्श से, फर्श से शुरुआत करनी पड़ती है अर्श तक पहुंचने के लिए, तो वो शुरुआत कैसे थी, कहां से हुई थी, थोड़ा सा डिटेल में बताइए।
जी। देखिए, शुरुआत की अगर मैं बात करूँ तो बिजनेस कोचिंग से मेरी शुरुआत हुई थी। किसी भी बिजनेस कोच की अगर हम बात करते हैं तो भारतवर्ष का एक बहुत बड़ा दुर्भाग्य है, वैसे मुझे चैनल पर ये नहीं बोलना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कि लोगों तक ये बात पहुँचे कि भारत जैसे देश में बिजनेस कोचिंग के नाम पर वो लोग हैं जो या तो बिजनेस में फेल हो गए हैं या उन्होंने कभी लाइफ में बिजनेस नहीं किया। तो उनको अगर बिजनेस में फेल हो गए तो लोगों को ये सिखाना शुरू करते हैं कि बिजनेस कोचिंग करते कैसे हैं। रियल फैक्ट वही एग्जाम्पल सेट करता है जो रियल लाइफ में खुद बिजनेस करता है। अगर आपने अच्छा बिजनेस किया है, यस, तो मेरे लाइफ की जो शुरुआत हुई वो कोचिंग इंस्टीट्यूट से हुई।
खुद उसने कुछ किया हो, शुरुआत किया हो, सीखा हो।
नाइनटीन नाइंटी नाइन में हमने कोचिंग इंस्टीट्यूट शुरू किया और अगले तीन साल दो हज़ार दो तीन के आसपास आते आते हमने सोचा कि भाई टेक्निकल एजुकेशन भी हम शुरू करते हैं। फिर हमने कोर्स शुरू किया मोबाइल एंड लैपटॉप रिपेयरिंग का। टेक्निकल एजुकेशन जब हमने शुरू किया तो एक्सपेंशन तेज़ी से होने लगा। एक सेंटर से दो, दो से चार, चार से आठ, दस, बारह करते करते पूरे इंडिया में हमारे सेंटर्स बन गए। फिर मैं अपने फ्रेंड्स को ये सिखाता था, जो मेरे साथ के फ्रेंड्स थे, जो उस समय पर टीचर थे, कि भाई आप जो भी काम करो ना उसका एक्सपेंशन करो, चाहे फ्रेंचाइजी के माध्यम से करो, चाहे बिजनेस नेटवर्क, चाहे एसोसिएट पार्टनर, कमीशन एजेंट।
जब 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 सिखाते थे आप ही लोग तो बहुत छोटे लेवल पे होंगे, तो थोड़ा सा वो यकीन करते थे क्या कि भाई हाँ ऐसा कुछ हो सकता है, या अमित हमें बता रहा है तो कि चेंजेस आ जाएंगे लाइफ में, हम भी ग्रो कर जाएंगे।
जी बिल्कुल, एक फ्रेंड, हाँ देखिए क्या, देखिए क्या होता है, जब आप रियल एग्जाम्पल सेट कर देते हैं ना, तो वो लोग आपसे खुद भी पूछते हैं कि भाई आपने कैसे किया। शुरुआती दौर तो यहीं से शुरू हुआ था कि भाई आपने अपने सेंटर के इतने फ्रेंचाइजी बनाए, आप कैसे मैनेज करते हैं। क्योंकि टीचर्स का एक प्रॉब्लम क्या होती है कि वो पूरा टाइम कोचिंग में पढ़ाने में व्यस्त रहता है। आठ घंटे के बाद उसके पास दो घंटे और लगा सकता है दस, लेकिन वो सोलह घंटे, चौबीस घंटे, अड़तालीस घंटे, दो सौ घंटे पर डे काम नहीं कर सकता।
आप कहेंगे 24 घंटे होते हैं, 200 घंटे पर डे का मतलब नंबर ऑफ टीचर्स जब आपके पास होंगे, नंबर ऑफ वर्किंग हैंड्स आपके पास होंगे, तो उनका वर्किंग आवर आपके वर्किंग आवर में जुड़ता चला जाएगा। जब हमने एक्सपेंशन किया तो मैंने लोगों को समझाना शुरू किया कि आप भी अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर लेकर जाएं, अपने बिजनेस में डीलर बनाएं, डिस्ट्रीब्यूटर बनाएं, सी एंड एफ बनाएं, सुपर स्टॉकिस्ट बनाएं, या फ्रेंचाइजी डेवलप करें, या एसोसिएट पार्टनर बनाएं। तो धीरे धीरे एज अ कोच एस्टेब्लिशमेंट होने लग गया कि भाई ठीक है, आप ये इनसे पूछो कि भाई कैसे एक्सपेंशन करते हैं। लगातार हमारे सेंटर बढ़ते गए, ट्रेनिंग प्रोग्राम में हम इन्हीं टॉपिक्स को चलाते गए। उस समय डिजिटल platform का इतना युग नहीं था, उस समय मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी चरम सीमा पर नहीं थी जिस समय, जिस तरह से आज के समय पर है।
कुछ नहीं था, आज है।
तो हम लोग ऑफलाइन क्लासेस के माध्यम से करते रहे, boards, hoarding, poster, leaflet, pamphlet ये बंटवाए, लगवाए और सेमिनार ऑर्गेनाइज किया। धीरे धीरे वो सारे वीडियोस, वो रिकॉर्ड्स हमारे पास डेटा के रूप में इकट्ठे होने लगे। फिर हमें लगा कि भाई इस डेटा का करना क्या है, इतना डेटा तो इकट्ठा हो गया, पर इसको स्टोर कहाँ से करें, हार्ड डिस्क कितनी बाय कर सकते हैं। यू विल गॉट सरप्राइज, मेरे पास 40 से ज़्यादा हार्ड डिस्क है वन टी बी की जो भरी हुई है। फिर हमें लगा ये सारा डेटा हम लोगों तक पहुंचाएं। और 10-12 साल पहले जब YouTube को लोग नहीं जानते थे, हमने भी YouTube पर वो प्लेटफॉर्म पे सिर्फ इसलिए अपलोड किया कि हार्ड डिस्क ना खरीदनी पड़े। एक हार्ड डिस्क का डेटा लिया, अपलोड किया, खाली कर दी। एक डेटा सेविंग के लिए और डेटा हमें बार बार स्पेस ना लगे इसलिए हम उसको वहाँ अपलोड करने लगे। धीरे धीरे उसके व्यूज़ आने लगे, लोग पसंद करने लगे। फिर हमें ऑर्गेनाइजेशन इनवाइट करने लगे कि आप हमारे ऑर्गेनाइजेशन में आओ, हमारी सेल्स टीम को बताओ सेल्स कैसे बढ़ाएं, हमारे कोर मेंबर्स को बताओ कि एक्सपेंशन कैसे करें। तो धीरे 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 एज अ कोच एस्टेब्लिशमेंट होने लग गया। फिर 2012 के आते आते हमने पूरे इंडिया में मॉडुलर किचन्स के शोरूम शुरू किए। अपने बिजनेस को एस्टेब्लिश करने के बाद उसके फ्रेंचाइज जब किए तो एक्सपेंशन तेजी से होने लगा। तो वो सारी चीज़ें जब हम डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से लोगों तक पहुंचाने लगे तो लोग अवेयर होने लगे कि अपने बिजनेस को स्मॉल स्केल से लार्ज स्केल तक ले जाया जा सकता है। एक छोटी सी फर्म से एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाई जा सकती है। मैंने कहा था कि मैं लाइफ में केवल उसी विषय पर ट्रेनिंग देता हूँ जिसका मैंने प्रैक्टिकल किया है। सन 2008-9 में मैंने जब एक्सपोर्ट करना शुरू किया तब मैंने डिसाइड किया कि now I will teach how to start import and export. जब एक फर्म को एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाया तब बताया कि how to go for corporate, अपने बिजनेस को एक्सपेंशन कैसे लेके जाए। तो धीरे धीरे डेवलपमेंट होने लगा और बिजनेस कोच के रूप में स्थापना होने लगी। और आज पूरे भारतवर्ष में ही नहीं पूरे विश्व में हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम एंड सेमिनार होते हैं।
हाँ, ये सच्चाई है कि आप एक कमरे के अंदर, सेमिनार के अंदर पंद्रह, बीस, पचास, सौ, दो सौ लोगों को ट्रेनिंग दे सकते हैं, सिखा सकते हैं, लेकिन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ऐसा है जहां पर आप एक साथ लाखों करोड़ों लोगों को बहुत कुछ सिखा सकते हैं।
जी।
तो डॉक्टर अमित जी, ये आपने बताया कि YouTube वाली आपकी जो हार्ड डिस्क है जो काम कर रही है और वो अभी तक काम कर रही है, तो शुरुआत में फॉलोअर्स कैसे आए थे, वहां से कुछ सोशल मीडिया से अर्निंग शुरू हुई थी और उसमें कितना समय लगा था?
जी। जी। देखिए 2015 में हमने YouTube पर वीडियो डालना शुरू किया, जब हमारी हार्ड डिस्क इतनी इकट्ठी हो गई कि भाई ये तो हार्ड डिस्क की एक बहुत बड़ा स्टॉक हो जाएगा।
तब YouTube पर उन वीडियोस को काट काट कर हम डालना शुरू किया, छोटे पंद्रह मिनट बीस मिनट की। स्टार्टिंग के दौर पर ना कोई भी पर्सन जब कोई भी इंफॉर्मेशन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर लेकर आता है तो लोग तो जानते नहीं है, अवेयरनेस तो होती नहीं है, पता तो होता नहीं है कि जो ये व्यक्ति बोल रहा है ये क्या सच में काम कर भी रहा है। तो स्टार्टिंग में थोड़ा एफर्ट करना पड़ता है, वीडियोस को शेयर करना पड़ता है अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव को, अपने नोन पर्सन को, व्हाट्सएप के जरिए, फेसबुक के जरिए, LinkedIn, Twitter, Instagram, bulk mail के जरिए। लेकिन एक बार अगर मान लीजिए आप एक व्यूअर हैं, आपने मेरा एक वीडियो देखा कि भाई सेल्स के बारे में बंदे ने बहुत अच्छा बताया है, तो अब हो सकता है सेल्स से नेक्स्ट टॉपिक क्या बताएगा।
ये सब चीजें आपने भी की थी शेयर?
जी बिल्कुल, बिल्कुल। स्टार्टिंग के दौर पर
क्योंकि लोग आजकल बहुत डरते हैं ये चीज करने में कि भाई फैमिली में मैं शेयर कर दूंगा मेरा वीडियो या फिर कुछ करूंगा तो लोग कैसे किस तरह से बातें बनाएंगे या देखेगा भी या नहीं देखेगा कोई सामने वाला।
जी। देखिए बिल्कुल, देखिए क्या है कि अगर आप यही सोचते रहेंगे ना कि सामने वाला व्यक्ति क्या सोचेगा, तो शायद आप वो काम नहीं कर पाएंगे जो आप कर सकते हैं, आप अपने पोटेंशियल तक पहुंचेंगे ही नहीं।
कर सकते।
तो राइट तरीका ये है कि आपके पास जो भी इंफॉर्मेशन है उसको डिजिटल प्लेटफॉर्म पर लेकर आएं और डिजिटल प्लेटफॉर्म पर लाने के बाद उस प्लेटफॉर्म को ग्रो करने के लिए उसकी इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाएं। दुनिया का बेहतरीन कोहिनूर हीरा, हीरे जवाहरात कंटेंट के रूप में YouTube पर पड़े हुए, उनके पास व्यूज नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि उनको लगता है हमने डाल तो दिया, जिसको जरूरत होगी वो देख लेगा। उस कंटेंट को लोगों तक पहुंचाना भी आपकी जिम्मेदारी है और जब लोगों को वो पसंद आने लगेगा ना तो ऑटोमेटिकली वो वायरल होना शुरू हो जाएगा। आप ही के देखने वाले लोग आपको फॉलो करना शुरू करेंगे और फॉलो करने के बाद उस वीडियो को वो अपने नोन पर्सन को शेयर करेंगे, धीरे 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 एक्सपोजर आने लग जाएगा।
हाँ, क्योंकि YouTube और एक सोशल मीडिया का हम नाम ले तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ही ऐसा है कि जहां पर आप फ्री में सीख सकते हैं, आके कुछ करना चाहते हैं फ्री में आप सीख सकते हैं, फ्री में वहां से सीख के और वही चीजें अपने एजुकेशन जो अपने ज्ञान लिया है उसको लोगों तक पहुंचाकर आप वहां से अर्निंग भी कर सकते हैं।
जी।
लेकिन शुरुआत आपको ही करनी पड़ेगी क्योंकि बहुत पावर आज के समय में सोशल मीडिया पर हो गई है। जैसा कि Dr. Amit Maheshwari जी बता रहे हैं हमको कि इन्होंने शुरुआत की थी ऑफलाइन, कभी seminars करते थे, लोगों तक खुद जाते थे, पैम्पलेट तक बांटे हैं और अब जब उनका डेटा इकट्ठा हो गया तो मेहनत जब से जारी थी और अब सोशल मीडिया का दौर आया तो उन्होंने उस चीज को कन्वर्ट कर दिया उसके अंदर, क्योंकि वीडियोस के लिए डेटा नहीं था और वो डेटा इनके इतना काम आ रहा है कि आज एक नए मुकाम पर ये पहुंच चुके हैं और एक मिलियन यानी दस लाख से भी ज्यादा लोग इनको फॉलो करते हैं। Amit Maheshwari जी, सवाल ये है कि कोई भी स्टार्टिंग करना चाहता है, वो लाइक बिजनेस में ले लीजिए आप, सोशल मीडिया में ले लीजिए, एग्जांपल लूं कि आ, मैं एक स्टूडेंट हूं, मैं कुछ शुरुआत करना चाहता हूं तो बहुत से चैलेंजेस और टास्क मेरे सामने आएंगे चैलेंजेस, तो उनसे कैसे हम तो निपटे और आपके सामने कौन-कौन से चैलेंजेस टास्क थे जब आप शुरुआत कर रहे थे या फिर 2015 से आपने मूव YouTube की तरफ या सोशल मीडिया हम कहे तो उसके ऊपर किया था, तब क्या-क्या चैलेंजेस सामने?
जी। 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 देखिए, आज कोई युवा साथी कोई भी चीज़ की शुरुआत करेगा ना तो उसको चैलेंजेस कम फेस करने पड़ेंगे, क्योंकि हमने उस दौर में शुरू किया था जब लोग डिजिटल प्लेटफॉर्म को ज़्यादा जानते नहीं थे, YouTube को पहचानते नहीं थे, फेसबुक और इंस्टाग्राम से पहले ऑर्कुट का ज़माना था, तो उस समय पर भी बहुत कम लोगों के पास इंटरनेट की एक्सेस थी।
ज्यादा नहीं थे।
आज के समय पर हर व्यक्ति के पास, चाहे वो रिक्शे वाला हो और चाहे किसी कंपनी का सीईओ, चाहे देश का प्रधानमंत्री हो, हर एक व्यक्ति के पास इंटरनेट का एक्सेस है। तो इंटरनेट के इस युग में एक व्यक्ति कोई भी इंफॉर्मेशन, देखिए सबसे पहले आपको ये आइडेंटिफाई करना है, यंगस्टर के साथ चैलेंज क्या आता है कि वो ये डिफाइन नहीं कर पाते या डिसाइड नहीं कर पाते कि मुझे करना क्या है। आपको जी।
हाँ, लोग कॉपी बहुत ज़्यादा करते हैं, जैसे amit maheshwari जी बिज़नेस का बता रहे हैं, तो भैया मैं भी ऐसा बिज़नेस का बता दूँगा।
जी।
लोग कॉपी ज़्यादा करते हैं मतलब content को।
जी। content कॉपी करना तो खैर एक अलग बात हो गई, लेकिन मैं बात कर रहा हूं कि आपके अंदर जो भी टैलेंट है ना, आप वो लोगों के सामने लेकर आए। एक महिला ये सोचती है कि भाई मेरा क्या content होगा जो मैं कंट्रीब्यूट कर सकूं डिजिटल platform पे और आगे बढ़ जाऊं, या युवा साथी, मैंने अपने अपनी बेटी को मैंने बोला कि बेटा आप लॉ कर रहे हैं तो लॉ करने के लिए आप इनकी videos कहाँ से स्टडी करते हैं, स्टडी मटेरियल आपको कहाँ से मिलता है? तो उसने कहा डैडी मुझे YouTube से स्टडी मटेरियल मिलता है। मैंने कहा उसके बाद क्या करते हैं? कह रही मैं उसको कंज्यूम करती हूँ, उसको लर्न करती हूँ और उसके बाद में एग्जाम देने जाती हूँ। मैंने कहा इसका मतलब हज़ारों लाखों लोग आपकी, आपका जो एजुकेशनल content है उसको देख रहे होंगे। जब आपने चीज़ों को सीख लिया तो आपने अपने माइंड में रखा और एग्जाम देने चले गए और पास हो गए। अब क्यों ना आप इसी content को आप खुद एक platform पर लेकर आएं और लोगों तक पहुंचाएं।
लोगों तक पहुँचे।
तो जो चीज़ आपने पढ़ी है आप वो भी पढ़ा सकते हैं। आप अच्छा स्पोर्ट्स कर सकते हैं, वो आप डाल सकते हैं। आप अच्छा गाना गा सकते हैं, आप अच्छी सिंगिंग कर सकते हैं, आप अच्छा डांस कर सकते हैं, आप अच्छे मेकअप आर्टिस्ट हैं, आप अच्छे डिज़ाइनर हैं। जो भी हुनर आपके अंदर है ना, हर हुनर को सीखने वाला।
यही तो यही तो मैंने कहा ना कि अभी YouTube तो एक ऐसा platform हो चुका है या सोशल मीडिया एक ऐसा platform है, जहाँ पर आप फ्री में सीख सकते हैं, कोई पैसा आपको नहीं देना है। अच्छा content आप जो swipe up reel swipe up करने में टाइम वेस्ट आज का यूथ कर रहा है, उस टाइम को अच्छी जगह यूटिलाइज़ करके, अच्छी तरीके से यूटिलाइज़ करके अपना करियर उसके अंदर बनाया जा सकता है।
जी।
तो अमित जी, आपके सामने कौन-कौन से चैलेंजेस थे, क्या आपने फेस किया है शुरुआत में? और जैसे आज जो कोई आना चाहता है सोशल मीडिया के ऊपर, अपना बिज़नेस स्टार्ट करना चाहता है या फिर अपना करियर बनाना चाहता है, तो वो किस तरह से शुरुआत कर सकता है? मेन अगर वो शुरुआत करना चाहे तो कैसे करे?
देखिए, सबसे पहला स्टेप, आप अपने मोबाइल फ़ोन, अपने टेली टीवी के माध्यम से इस वीडियो को देख रहे हैं। सबसे पहला स्टेप, आपके पास गैजेट खुद का है और वो गैजेट क्या है? आपका मोबाइल फ़ोन।
मोबाइल है।
अगर आपके पास मोबाइल फ़ोन है और उसमें इंटरनेट रिचार्ज है तो आप आसानी से अपने content को रिकॉर्ड कर सकते हैं। चैलेंजेस क्या आएंगे कि क्वालिटी वीडियो नहीं मिल रही है। तो जिस तरह का भी आपके पास content है ना, जब आपका content लोगों को पसंद आएगा तो कई बार इस बात से फर्क नहीं पड़ता है कि वीडियो की क्वालिटी क्या है, वॉइस की क्वालिटी क्या है, लेकिन धीरे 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 फैन फॉलोइंग होना शुरू हो जाती है, अर्निंग होना शुरू हो जाती है। तो फर्स्ट चैलेंज तो यही है कि फर्स्ट स्टेप कैसे लेना है। तो start with your mobile phone और जैसे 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 आप अपग्रेड होते जाएं, अपने गैजेट्स को अपग्रेड करें, अपने मोबाइल के साथ साथ अपने कैमराज को, कैमरा के साथ लाइटिंग्स को, लाइटिंग के साथ माइक को, स्टूडियो सेटअप को। लेकिन ज़रूरी नहीं कि प्रारंभिक दौर पर आपको ये चाहिए। फर्स्ट बेसिक स्टेप आपके पास आपका मोबाइल फ़ोन है।
नहीं, आपने बहुत अच्छी ये चीज़ बोली है क्योंकि जो भी नए लोग आज आना चाहते हैं ना सोशल मीडिया के ऊपर या कहीं से भी किसी भी चीज़ का बिज़नेस की शुरुआत करना चाहते हैं, उन लोगों के मन में सवाल यही होता है कि हमारे पास में एक अच्छा कैमरा नहीं है, भैया अच्छा माइक नहीं है या फिर हमारे पास में अ, अच्छा-सा एक सेटअप नहीं है, मैं कहता हूँ कि शुरुआत आप कर दीजिए, जो भी आपके पास में आपका फ़ोन आजकल 15 से 20 हज़ार रुपए के अंदर बहुत शानदार क्वालिटी के फ़ोन आने लग गए आजकल।
जी। हर व्यक्ति के पास, हर व्यक्ति के पास बेसिकली है ही एक अच्छा गैजेट वो यूज कर रहा है।
कर रहा है।
जिस लेवल का गैजेट है वहीं से शुरुआत करें। जब कंटेंट लोग पसंद करने लग जाएंगे ना तो उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि वीडियो की क्वालिटी कैसी है, पीछे लाइटिंग किस तरह का है, बैकग्राउंड किस तरह का है। और आज तो इतने सारे पब्लिक प्लेसेस हैं जहां पर जाके अपना वीडियो शूट कर सकते हैं आप, पार्क में वीडियो शूट कर सकते हैं, पेड़ के पास बैठकर कर सकते हैं, नदी किनारे कर सकते हैं, क्लासरूम में कर सकते हैं। अभी जो यंगस्टर एडवोकेट बन रहे हैं ना, उनके पास खुद का एक चैम्बर नहीं है, एक ऑफिस नहीं है, तो वो क्या करते हैं, जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है उसके बाहर खड़े होकर बात कर रहे हैं, तो इंपैक्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है कि यार वो एक वकील है और कोर्ट के बाहर खड़े होकर बात करता है। मैं एक, एक आपको
मैं मेरे को भी ये लगता है कि आजकल सेटअप से ज़्यादा और इन चीज़ों से ज़्यादा रियलिटी जो आपके पास में है ना
रियलिटी, रियल कंटेंट की जरूरत है। आप अगर वर्कआउट कर रहे हैं तो जिम में आप वीडियो शूट कर सकते हैं, डाइट के बारे में बात कर रहे हैं अपने किचन में बात कर सकते हैं। आप अगर फूड ब्लॉगर बनना चाहते हैं तो आप रेस्टोरेंट्स में जाकर बात कर सकते हैं। एक समय ऐसा आएगा जब रेस्टोरेंट आपको पैसे देके इनवाइट करेगा कि आप आएं मेरे रेस्टोरेंट में मेरा फूड कंज्यूम करें और साथ में इसके वीडियोज रिकॉर्ड करें, कोलैब कर लें हमारे साथ में। तो <laughs>
ये आपने बहुत अच्छा बोला है कि आप कुछ भी करते हो, कुछ भी एक महिला है, घर के अंदर काम करती हैं, तो भी आप अपना करियर बना सकती हैं।
जी।
जो भी आप रोज़मर्रा का काम करते हैं, आप खाना बना रहे हैं तो उसके ऊपर भी वीडियोज़ बना के डाल सकते हैं, सोशल मीडिया के ऊपर वायरल होते हैं।
जी।
आप एडवोकेट हैं, उसके ऊपर वीडियो बना सकते हैं, नॉलेज लोगों को लॉज़ की दे सकते हैं।
जी।
आप टीचर हैं तो आप उसकी एजुकेशन की नॉलेज दे सकते हैं। मतलब पर्टिकुलर आप जो भी काम करते हैं, आप इंजीनियर हैं, आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, तो उसकी नॉलेज आप सोशल मीडिया के ज़रिए लोगों तक पहुँचा के एक सोशल मीडिया से अपना अर्निंग कर सकते हैं। एक अलग प्लेटफॉर्म, एक अलग पिलर इनकम का हम कहें तो वो खड़ा कर सकते हैं।
जी।
आपको समय लगेगा लेकिन सफलता आपको ज़रूर मिलने वाली है। डॉक्टर Amit Maheshwari ने बहुत काफ़ी शानदार तरीके से आपको समझाया है। आई होप, हमें भी आशा है कि आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा और अपने जीवन में कुछ आप भी बदलाव कर पाएंगे। अमित जी, हमसे जुड़ने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। आपने बहुत बारीकी से दर्शकों को सोशल मीडिया की पावर के बारे में रूबरू कराया है।
Thank you sir. आपके सभी दर्शकों को मैं बात कहना चाहूंगा कि ठान कर देखो हृदय में, आप जो भी काम करना चाहते हो ना, दृढ़ निश्चय के साथ अपने मन में ठान लो। और मैं अपनी कविताओं में अक्सर कहता हूं कि ठान कर देखो हृदय में, काम कोई मुश्किल नहीं, और तुम कभी भी ये ना सोचो नहीं ये मुमकिन नहीं। याद रखो जो कर्म करेगा भाग्य उसका दास है, मांग मत ईश्वर से तेरा भाग्य तेरे पास है। और लक्ष्य ऊंचा साध लोगे तो तीर ऊंचा जाएगा, और कामना छोटी करोगे तो हाथ कुछ ना आएगा। इसलिए ठान कर देखो हृदय में, काम कोई मुश्किल नहीं, और तुम कभी भी ये ना सोचो नहीं ये मुमकिन नहीं। Thank you,
चलिए अमित जी, बहुत-बहुत धन्यवाद आपका हमसे जुड़ने के लिए। सक्सेस सीक्रेट शो में आज फिलहाल इतना ही, फिर हाजिर होंगे एक नई शख्सियत के साथ में जिन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर एक नया मुकाम हासिल किया है। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
thank you.